Thank you. धन्यवाद, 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 धन्यवाद। परमपिता परमेश्वर, हम आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं क्योंकि आप धन्यवाद के योग्य हैं। आदर और महिमा सब आपको देते हैं। आपकी बड़ाई करते हुए आपके समीप आते हैं और धन्यवाद करते हुए आपकी उपस्थिति में प्रवेश करना चाहते हैं, ताकि प्रभु आपकी सामर्थ्य और आपकी महिमा को देख सकें और प्राप्त कर सकें और सारा आदर सारी महिमा आपको मिले। इसलिए प्रभु आपके वचन का आदर करते हुए पवित्र आत्मा के द्वारा वचन के सत्य को ग्रहण करते हुए आपके समीप आते हैं। आपकी मर्जी हम सब के जीवन में वैसे ही पूरी हो जैसे आपकी महिमा हमारे जीवन से प्रकट हो। और चाहते प्रभु आपका राज्य हमारे अंदर हो और हम आपके राज्य में प्रवेश करने वाले हों और सारी महिमा आपकी हो। धन्यवाद के साथ इस प्रार्थना को आपके इकलौते पुत्र प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। Thank you Jesus. KINGDOM OF GOD PART 62 में सर्कमसीजन ऑफ द हार्ट, हृदय का खतना, व्यवस्था विवरण 10 अध्याय उसका 16 पद कोई मेरे लिए पढ़ दे। व्यवस्था विवरण, इसलिए
इसलिए अपने अपने हृदय का
अपने अपने हृदय का खतना करो और आगे को हटीले हटीले ना रहो।
खतना करो और आगे को हठीले ना रहो, ना रहो।
इसको इंग्लिश में अगर हो सके तो सिस्टर इंग्लिश में भी हमको पढ़ दीजिए, इंग्लिश बहुत ज़रूरी है। हृदय का खतना क्या है? जी, ड्यूटरोनॉमी चैप्टर 10 वर्स 16। इसका रीजन क्या था ये हृदय के खतने का?
So circumcise
So circumcise
the foreskin of your minds
for, uh, uh, circumcise your foreskin of the mind
and hearts,
and hearts,
be no longer stubborn and hardened.
be no longer stubborn and hardened. इसके बाद क्या लिखा हुआ है?
For the Lord your God is God of gods
For the Lord your God is God of gods and Lord of lords, the great, the mighty,
and Lord of lords, the great, the mighty, the terrible God,
the, the terrible God, who is not partial
terrible God, who is not partial and takes no bribe.
and takes no bribe. Hindi में भी ये दोनों पढ़ दीजिए।
क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर
क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर यहोवा
यहोवा वही ईश्वर का परमेश्वर
वही ईश्वरों का परमेश्वर
और प्रभुओं का प्रभु है।
और प्रभुओं का प्रभु है।
वो महान पराक्रमी
वो महान पराक्रमी भय योग्य ईश्वर है,
भय योग्य ईश्वर है, जो किसी का पक्ष नहीं करता
जो किसी का पक्ष नहीं करता और ना घूस लेता है।
और ना घूस लेता है।
परमेश्वर जिसके पास आप आए हैं कलीसिया में, ये वो परमेश्वर है जो किसी का पक्ष नहीं करता है, चाहे वो यहूदी हो चाहे वो अन्य जाति हो, उसके लिए वो मनुष्य है और समान है, उसमें वो भेद नहीं करता है, पक्षपात नहीं करता है। दूसरी बात कि वो घूस नहीं लेता है। आप उसको कुछ दे के प्रसन्न नहीं कर सकते, आप उसको कुछ ऐसा करके प्रसन्न नहीं कर सकते शरीर से जिससे कि वो आपकी गतिविधियों से प्रसन्न हो। इतना शुद्ध परमेश्वर है। और इसीलिए मन का खतना या हृदय का खतना अत्यंत आवश्यक है। यहाँ ये मालूम किसके लिए है? ये चाहे यहूदी हो चाहे अन्य जाति हो, दोनों के लिए कॉमन वे है। हृदय का खतना ये कॉमन वे है और ये परमेश्वर ही कर सकता है, मनुष्य कर नहीं सकता। और जब तक परमेश्वर का की ओर से हमारे हृदय का खतना नहीं होता है, हम परमेश्वर के नहीं हैं। हम उसके सामने या तो खतना रहित है या खतने वाले, दोनों सजा के लायक हैं। ये है परमेश्वर के वचन की क्लैरिटी, ये वचन का अर्थ है। अब हम देखेंगे the idea of circumcision of the heart is found in Romans chapter 2 verse 29। Romeo 2 अध्याय और उसका 29 पद, मन के खतने का विचार रोमियो 2:29 में पाया जाता है।
पर यहूदी वही है
पर यहूदी वही है जो मन में है और खतना वही है जो हृदय का और आत्मा में है।
जो मन में है और खतना वही है जो हृदय का और आत्मा में है।
यही खतना, ना कि लेख का।
लेख का ऐसे की प्रशंसा
ऐसों की प्रशंसा
मनुष्यों की ओर से नहीं,
मनुष्यों की ओर से नहीं, परंतु
परंतु परमेश्वर की ओर से होती है।
परमेश्वर की ओर से होती है। क्या आप चाहते हैं कि आपकी प्रशंसा परमेश्वर करे या आप चाहते हैं लोग आपकी प्रशंसा करें? यीशु मसीह ने कहा था मनुष्यों को दिखाने के लिए अपने कोई धर्म का काम मत करना। और आज दुनिया में आप नजर उठा के अपने अगल बगल भी देख लीजिए और चारों तरफ देखिए तो आपको लोग धर्म के काम करते दिखाई देंगे, जिसे रिचुअल्स बोलते हैं, धार्मिकता के लिए काम करना। और वो मनुष्यों को प्रसन्न करने के लिए कि लोग देखें कि हम कितने धर्मी हैं और कौन से रिलीजन के हैं, इसलिए हम वो ऐसा करेंगे कि लोग हमको देखें और हमारी बड़ाई करें, हमारी प्रशंसा करें। लेकिन ऐसों की प्रशंसा परमेश्वर की ओर से कभी नहीं होती। और जो लोग परमेश्वर की इच्छा, जिनका हृदय का खतना हो जाता है, वो ऐसा कुछ भी नहीं करते कि लोग उनकी प्रशंसा करें। तो आपकी प्रशंसा लोग शायद कभी ना करें जीवन में। लेकिन एक है, जो आपकी प्रशंसा करेगा वो है परमेश्वर। परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र की, जिसको लोगों ने कभी किसी के उसकी प्रशंसा नहीं की, बल्कि उसको हमेशा उल्टा सीधा बोला, गलत गलत बोला, उसके विषय में तमाम बुरी बातें बोली, लेकिन उसके जीवन पे इसका असर इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वो सर्वोच्च पद पाकर बैठा हुआ है। His name is Jesus Christ. और अगर आप मसीही हैं, आपका हृदय का खतना हुआ है, तो शायद आपकी इस दुनिया में कभी कोई तारीफ ना करे, प्रशंसा ना करे, लेकिन परमेश्वर करेगा। और जिसकी प्रशंसा परमेश्वर करता है उसकी प्रशंसा मनुष्य नहीं करते हैं, और जिसकी मनुष्य करते हैं उसकी परमेश्वर नहीं करता है। तो आप ये याद रखिए, जब लोग आपकी प्रशंसा करें तो सतर्क हो जाइएगा, क्योंकि मनुष्यों की प्रशंसा आपको फंसा सकती है। लेकिन जब मनुष्य आपके विषय में गलत गलत बातें बोले, उल्टी सीधी बातें बोले, तो प्रसन्न होइएगा, क्योंकि ऐसों की प्रशंसा परमेश्वर की ओर से होती है। It refers to having a pure heart separated unto God. यानी ये जो, अम, हृदय का खतना है, ये शुद्ध हृदय को दिखाता है और उस व्यक्ति को परमेश्वर ने अपने लिए अलग कर लिया है संसार से, इस बात को दिखाता है। हाँ, शुद्ध हृदय होना, परमेश्वर से के लिए अलग होना, इस बात को दिखाता है। अ, और इसीलिए, अ, रोमियो 2:25 से 29 तक पढ़िए तो आपको इसकी पूरी, अ, बात मिल जाएगी, पूरा, अ, मुद्दा मिलेगा जो पौलुस ने यहाँ पर लिखा है।
यदि तू व्यवस्था पर चले
यदि तू व्यवस्था पर चले
तो खतने से लाभ तो है,
तो खतने से लाभ तो है, परंतु
परंतु यदि तू व्यवस्था को न माने
यदि तू व्यवस्था को ना माने तो तेरा खतना
तो तेरा खतना बिन खतना की दशा ठहरा।
बिन खतने की दशा ठहरा।
इसलिए यदि खतना रहित मनुष्य
इसलिए यदि खतना रहित मनुष्य
व्यवस्था की विधियों को माना करे
व्यवस्था की विधियों को माना करे
तो क्या उसकी
तो क्या उसकी बिन खतना की दशा
बिन खतना की दशा खतना के बराबर न गिनी जाएगी?
खतने के बराबर ना गिनी जाएगी?
और जो मनुष्य शारीरिक रूप से बिन खतना रहा,
और जो मनुष्य शारीरिक रूप से बिन खतना रहा,
यदि वह व्यवस्था को पूरा करे
यदि वो व्यवस्था को पूरा करे तो क्या तुझे जो लेख पाने
तो क्या तुझे जो लेख पाने और खतना किए जाने पर भी
और खतना किए जाने पर भी
व्यवस्था को माना नहीं करता है,
व्यवस्था को माना नहीं करता है, दोषी ना ठहराएगा?
दोषी न ठहराएगा? क्योंकि यहूदी वह नहीं जो प्रकट में यहूदी है,
क्योंकि यहूदी वो नहीं जो प्रगट में यहूदी है,
और न वह खतना है
और ना वो खतना है जो प्रगट में है और देह में है, पर यहूदी वही है जो मन में है, और खतना वही है जो हृदय का और आत्मा में है, ना कि लेख का।
जो प्रकट में है और देह में है, पर यहूदी वही है जो मन में है, और खतना वही है जो हृदय का और आत्मा में है, ना कि लेख का। ऐसे की प्रशंसा
ऐसों की प्रशंसा मनुष्यों की ओर से नहीं परंतु
मनुष्यों की ओर से नहीं, परंतु परमेश्वर की ओर से होती है।
परमेश्वर की ओर से होती है। अब आपको ये चीज पूरी समझने के लिए थोड़ा सा पौलुस के बारे में जानना होगा। पौलुस एक खतने वाला व्यक्ति था, एक यहूदी था, कट्टर यहूदी। और वो मसीह की कलीसिया जब शुरुआत हुई थी पेंतेकुस्त के दिन, उस कलीसिया में जितने भी लोग यीशु मसीह पर विश्वास करते थे उनको मार देता था। ये इतना कट्टर यहूदी था, यहूदी, अ, अ, परंपराओं के लिए उत्साही था और जो लोग उस परंपरा के विरुद्ध जाते थे यहूदी लोग, उन्हें वो मार देता था। और इस बात को वो अपने लिए सोचता था कि मैं धर्म का काम कर रहा हूं, मैं यहूदी लोग जो मसीही हो रहे हैं उनको मारकर मैं परमेश्वर के पक्ष में काम कर रहा हूं। लेकिन जब यीशु मसीह ने इसको पकड़ा और पवित्र आत्मा से यह परिपूर्ण हुआ, तो इससे अच्छा कोई व्यक्ति नहीं था जो पुराने नियम को नए नियम के स-, अ, संदर्भ में इंटरप्रेट कर सके। Why Jesus caught Paul? पौलुस को यीशु मसीह ने क्यों पकड़ा था? उसके पीछे बहुत बड़ा एक उद्देश्य था, क्योंकि ये एक कट्टर यहूदी था और ये एक यहूदी जब मसीही बनता है तो वो कैसा वर्जन होना चाहिए उसको प्रकट करता है। मैं आपको थोड़ा सा इतिहास में बताना माँगता हूँ कि आप इसको देखिए, ये, ये अब्राहम का जस्ट ऑपोजिट था, कभी किसी ने ध्यान नहीं दिया होगा। अब्राहम एक अन्य जाति का व्यक्ति था और उसको जब परमेश्वर ने पकड़ा तो वहाँ से ज्यूइश रिलीजन स्टार्ट हुआ और वो पहला यहूदी था और खतने की विधि उसी से शुरू हुई और वहीं से सर्कमसिजन स्टार्ट हुआ और व्यवस्था के वहीं से परमेश्वर ने उसको, अ, जो व-, जो उसने परमेश्वर पर विश्वास किया था उस वाचा का चिन्ह खतना उसके शरीर में आया था। लेकिन व्यवस्था वहाँ नहीं आई थी। व्यवस्था अब्राहम से 430 वर्ष बाद आई थी उसके वंशजों के लिए। तो वहाँ से जो ये संकर-, सर्कमसिजन वाली जो, अ, डिसेंडेंट्स थे अब्राहम के, ये, अ, उसके, अ, अ, जो जनरेशन आई, ज-, ये, अ, अन्य जाति से वो यहूदी बना। और आप इसको, इस पिक्चर को याद रखिए कि अब्राहम को, और फिर आप पौलुस को देखिए। पौलुस अन्य, अ, अ, यानी, अ, खतने वाले से टोटल अन्य जाति के समान बना, लेकिन वो अन्य जाति नहीं था, वो बना था मसीही। एक मसीही, एक सच्चा मसीही कौन होता है, अगर आपको ये समझना है तो अब्राहम के वर्जन को देखिए और पौलुस के वर्जन को देखिए, दोनों ऑपोजिट चले। वह अन्य जाति से यहूदी बना और ये यहूदी से अन्य जाति बना। ये दोनों वर्जन जो वो पलटे हैं, ये आपके लिए बहुत बहुत क्लैरिटी पैदा कर देंगे पूरी बाइबल को समझने के लिए। अब हम चलते हैं इधर। ये, ये बता रहा है कि खतने से आपको कोई लाभ नहीं है। क्यों? क्योंकि खतना बच्चा पैदा होने के आठवें दिन होता था, जिससे बच्चे का कोई संबंध नहीं था। ये एक रिचुअल बन के रह गया था और जिस माता-पिता की ये जिम्मेदारी हुआ करती थी कि जब आपने उसका बचपन में खतना कराया है तो इस खतने के विषय में जब वो समझदार हो तो उसको शिक्षा दें, ताकि वो व्यवस्था की विधियों को समझे और अपनी जिम्मेदारी को और परमेश्वर को जानने की जिम्मेदारी उसके जीवन में पनपे और वो परमेश्वर की ओर मुड़े, ताकि उसके हृदय का खतना हो और वो परमेश्वर का जन बने। लेकिन ये दो पार्ट में था खतना, एक तो था फिजिकल सर्कमसीजन, दूसरा था सर्कमसीजन ऑफ हार्ट। ये हम आपको व्यवस्था से ही दिखा रहे हैं, लेकिन ये व्यवस्था में सर्कमसीजन ऑफ हार्ट आपको कहीं नहीं मिलेगा ओल्ड टेस्टामेंट में। फिर ये सीधे आ जाता है न्यू टेस्टामेंट में। पौलुस इंटरप्रेट कर रहा है और ये बता रहा है कि अगर तुम खतना कराओगे तो उससे तुम्हें कोई लाभ नहीं मिलेगा। खतना जो है वो एक मेटाफोर है। मेटाफोर का मतलब होता है एक उपमा है और उसके, उसको दिखाकर आपसे स्पिरिचुअल खतने के विषय में बात की जाती है। ठीक वैसे ही पानी का बपतिस्मा is equivalent to circumcision, खतने के समान। अब नए नियम में लोगों ने क्या चीज पकड़ ली, वहां पे खतना करा लेते थे, व्यवस्था से कोई मतलब नहीं था। नए नियम में पानी का बपतिस्मा ले लेते हैं और मसीही जीवन से और मसीही शिक्षा से कोई मतलब नहीं, परमेश्वर की इच्छा से, परमेश्वर की योजना से कोई मतलब नहीं, बिल्कुल एकदम उसी के इक्विवेलेंट है। पुराने नियम में खतने का जो काम जिससे लोग बिगड़े थे खतने से, वही चीज नए नियम में वाटर बैप्टिज्म आ गया। अब आप इसको अगर स्टडी करके देखें तो जो जिस चीज से लोग अपने आप को धर्मी कहते थे वो चिन्ह खतना था, और वो खतना करा लेते थे परमेश्वर की व्यवस्था से और परमेश्वर से कोई मतलब नहीं था। वही चीज वाटर बैप्टिज्म और वो आ गया, तो वही दशा फिर आ गई। तो जैसे यहूदी फंस गए वैसे ही यहां पर कलीसिया के लोग फंस गए। अब आप इसमें हम आगे बढ़ेंगे तब आपको और क्लैरिटी मिल जाएगी। Paul is discussing the role of the Old Testament law as it relates to Christianity, कि मसीहत से पुराने नियम की व्यवस्था का क्या संबंध है, इस विषय में पौलुस इस, इस वा-, इस पॉइंट पर बात कर रहा है। He argues that Jewish circumcision is only an outward sign of being set apart to God. यानी ये मनुष्य का, अ, बा-, जो, अ, ये, ये जो सर्कमसीजन है, पुराने नियम की व्यवस्था की भूमिका पर चर्चा कर रहा है क्योंकि ये, अ, मसीही, अ, मसीही, मसीहों से संबंधित है। उनका तर्क है कि यहूदी केवल खत-, खतना, अ, यहूदी खतना केवल ईश्वर से अलग होने का एक बाहरी संकेत है, यानी outward sign of being set apart to God. क्या आप परमेश्वर के लिए अलग किए गए हैं, इसका आउटवर्ड साइन है खतना। However if the heart is sinful, हाँ, जबकि हालाँकि अगर दिल पापी है तो शारीरिक खतना का कोई फायदा नहीं है। उसका ये तर्क सुनिएगा, आप अगर पापी हैं और आपने खतना कराया है तो आपके श-, खतने का कोई फायदा नहीं। Then physical circumcision is of no avail, यानी इसका कोई मतलब नहीं होता है। तो शारीरिक खतना का कोई फायदा नहीं है। एक खतना किया हुआ शरीर और एक पापी हृदय एक दूसरे के विपरीत है। अब आप देखिए, खतना तो सबने करा लिया, लेकिन हृदय उनका पापी है। तो शरीर में खतना भी है और हृदय पापी है, तो ये दो ऑड्स एक जीवन में है। तो ये सेल्फ राइचियसनेस और अनराइचियसनेस दोनों एक व्यक्ति में आ गई, आई के नहीं आई? तो अब वो स्वधर्मी भी है और अधर्मी भी है। अब यहाँ से अगर आप चलेंगे, a circumcised body and a sinful heart are at odds with each other. ये एक परस्पर एक दूसरे के विरोधी है और आपके अंदर है। और जब आपके अंदर विरोध आ गया तो अब आप क्या हो गए? Rather than focus on external rites. और ऐसे लोग मालूम है बाहरी दिखावे में बहुत ज्यादा, अ, बाहरी संस्कारों पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय पॉल हृदय की स्थिति पर ध्यान केंद्रित करता है। और यीशु मसीह कहां पर ध्यान केंद्रित करता था? हृदय की स्थिति पर। इसीलिए आप नए नियम की शुरुआत में देखिए, जब पहाड़ी उपदेश है 5 अध्याय मत्ती का, वहाँ पे देखिए धन्य है वे जो मन के दीन है। इंग्लिश में पढ़ेंगे कि हार्ट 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 हार्ट, वहाँ पे सारी बातें उसने हार्ट से रिलेटेड करी। वहाँ पर कोई भी चीज उसने फिजिकल एक्ट्स की नहीं करी। और इसीलिए वो शुरुआत से बोल रहा था कि तुम ऐसे प्रार्थना मत करना जैसे दुनिया में सब कर रहे हैं, और तुम ऐसे प्रार्थना मत करना, पब्लिक प्रेयर्स मत करना, तुम पर्सनल प्रेयर्स करना। परमेश्वर के साथ संबंध होगा तो तुम्हें प्रार्थना की जरूरत नहीं पड़ेगी। परमेश्वर अपने संबंध रखने वालों की सब बातों को मानता है, जानता है, वो तुम्हारे हृदय में सब चीजें देखता है। तो परमेश्वर हमारे हृदय को देख रहा है, तो हमको परमेश्वर को बताने की कभी जरूरत है ही नहीं। एक्चुअल में वो सब जानता है। हमको दुनिया के सामने खड़े होकर ये नहीं दिखाना चाहिए परफॉर्मेंस कि हम परमेश्वर के हैं और देखो वो हमारी कैसे सुनता है। ये परफॉर्मेंस है, परफॉर्म कभी नहीं करना चाहिए। और आज दुनिया में क्या चल रहा है? ओनली परफॉर्मेंस, स्टेज परफॉर्मेंसेस, और ये सब लोग अपना अपना परफॉर्मेंस लेके खड़े हुए हैं। ये क्या हो रहा है?
क्या इसको आप धार्मिकता मानते हैं? हम तो नहीं मानते ये धार्मिकता है ही नहीं। ये तो दुनिया में दिखावा चल रहा है और शारीरिक तौर पर है और शारीरिक लोग इसमें जाके ट्रैप हो जाते हैं। कितना कठिन है उन लोगों को ये समझा पाना कि जो तुम कर रहे हो, जहाँ तुम जा रहे हो, वो सब गलत है। बहुत कठिन है, क्योंकि आप उनको पहले नीचे से ये सारी चीजें जब तक क्लियर करेंगे तब तक आप कहाँ और वो कहाँ। कनेक्शन बना रहना चाहिए ताकि लोग इस बात को सीखें और समझें। ठीक है, इसके बाद sinful and odds each other rather than and rather than focus on external rites. Paul focuses on the condition of the heart. पौलुस जो है वो हृदय की दशा पर केंद्रित होता है और परमेश्वर भी हमारा, हमारे हृदय पर, हृदय की दशा पर केंद्र, केंद्रित रहता है। ठीक है, तो परमेश्वर आपके हृदय को देखेगा। Using circumcision as a metaphor, he says that only the Holy Spirit can purify a heart and set us apart to God. यानी पवित्र आत्मा ही हमारे हृदय को शुद्ध कर सकता है और हमें परमेश्वर के लिए अलग कर सकता है। एक रूपक के रूप में खतने का प्रयोग करते हुए पौलुस कहता है कि केवल पवित्र आत्मा ही एक हृदय को शुद्ध कर सकता है और हमें परमेश्वर के लिए अलग कर सकता है। अंततः खतना किसी व्यक्ति को परमेश्वर के साथ सही नहीं बना सकता। कानून पर्याप्त नहीं है, इंसान का दिल बदलना चाहिए। पौलुस इस परिवर्तन को मन का खतना कहता है। अब आपको पता चला सर्कमसीजन ऑफ हार्ट का मतलब क्या है। आपका हृदय और आपका विचार, आपका जीवन, आपकी शैली, सब कुछ बदल जाना, नया हो जाना। गलातियों की पत्री 5 अध्याय और उसका 1 से 5 पद पढ़ेंगे।
मसीह ने स्वतंत्रता के लिए
जी, मसीह ने स्वतंत्रता के लिए हमें स्वतंत्र किया।
हमें स्वतंत्र किया।
यह कलीसिया को संदेश है और अगर आप और हम कलीसिया के अंग हैं तो यह हमारे लिए संदेश है कि मसीह ने स्वतंत्रता के लिए हमें स्वतंत्र किया है, अतः इसी स्वतंत्रता में बने रहो, स्थिर रहो
अतः इसी में स्थिर रहो और दासत्व के जुए में
और दासत्व के जुए में यानी गुलामी में ना फंस जाना फिर से।
फिर से न जुड़ो।
जी देखो, मैं पौलुस तुमसे कहता हूँ कि यदि खतना कराओगे, यह कलीसिया पहली सदी की कलीसिया में लोग खतना कराने लगे थे।
देखो, मैं पौलुस तुमसे कहता हूँ कि यदि खतना कराओगे
लोगों ने सोचा कि हम, हमको अगर मसीह, उसमें मसीह के देह का हिस्सा बनना है तो खतना जरूरी है, तो वो खतना कराने लगे। पौलुस उनसे कह रहा है मत कराओ जी,
तो मसीह से तुम्हें कुछ लाभ न होगा।
तो मसीह से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, खतना कराने से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा जी।
फिर भी मैं हर एक कराने वाले को
फिर भी मैं हर एक खतना कराने वाले को जताए देता हूं कि उसे
जताए देता हूँ कि उसे सारी व्यवस्था माननी पड़ेगी।
सारी व्यवस्था माननी पड़ेगी जो यीशु मसीह ने पूरी कर दी, वो तुम्हें फिर से पूरी माननी पड़ेगी और तुम उसमें सफल नहीं होगे, क्योंकि कोई व्यवस्था को पूरा नहीं कर पाया केवल यीशु मसीह के। उसने आके उस व्यवस्था को पूरा किया सबके लिए, तो तुम्हें वो सब करना पड़ेगा जो तुम नहीं कर सकते हो। ये समझा रहा, हार्ड वर्ड्स हैं ये जी।
तुम जो व्यवस्था के द्वारा
तुम जो व्यवस्था के द्वारा
धर्मी ठहरा ठहरना चाहते हो,
धर्मी ठहरना चाहते हो, मसीह से अलग
मसीह से अलग और अनुग्रह से गिर गए हो,
ले, क्या हुआ? आप जैसे ही खतना कराएंगे आप मसीह से अलग और अनुग्रह से गिर गए नीचे, जब अब तुम पर कोई अनुग्रह नहीं होगा, क्योंकि आत्मा के कारण हम विश्वास से आशा की हुई,
क्योंकि आत्मा के कारण हम विश्वास से आशा की हुई धार्मिकता की बाट जोहते हैं।
आशा की हुई धार्मिकता की बाट जोते हैं। ये कलीसिया के लोगों के लिए आपको परमेश्वर की धार्मिकता की आशा रखनी है जो वो खुद देगा आपको। आप धर्मी ना बनिए, ना बनने की कोशिश कीजिए, और ना कुछ ऐसा कीजिए जो पहले के लोग करके आपको फंसाते हैं। जब आप किसी कलीसिया में जाएंगे तो आपको वहां पर ऐसी टीचिंग और ऐसा माहौल दिया जाएगा कि आप भी वही करें जो वो कर रहे हैं। यह है प्रॉब्लम। पौलुस इसके विरोध में बात कर रहा है और इस चीज को, रिचुअल्स को तोड़ रहा है, जिसके कारण पौलुस को बहुत बड़ी हानि उठानी पड़ी थी। वो हानि क्या थी मालूम है? उसको ज्यूइश, अ, कम्युनिटी ने एक्स कम्युनिकेट कर दिया था, यानी उसको अपने समाज से बहिष्कृत कर दिया गया था। वो, अ, यहूदी आराधनालय में नहीं जा सकता था और किसी भी यहूदी सभा में नहीं जा सकता था और उसके लिए सारी बंदिशें हो गई थी। लेकिन पौलुस ने इस चीज को पॉजिटिव नहीं बल्कि नेगेटिव ही बताया। ये पॉजिटिव था। पौलुस का कहने का मतलब ये था कि ये मुझे नहीं करना है, मसीह ने मुझे ये सब करने के लिए नहीं बुलाया। इसीलिए उसने एक जगह बोला कि मैं, मैं, मुझे परमेश्वर ने बपतिस्मा देने के लिए नहीं वरन सुसमाचार सुनाने के लिए भेजा है। ये उसने पहला कुरिन्थियों में ही बोल दिया था। और जिस काम के लिए उसने मुझे भेजा मैं वही करूंगा, उसने मुझे बपतिस्मा देने के लिए नहीं भेजा, मैं नहीं भेजू। और पौलुस का कलीसियाओं में भी बहुत तगड़ा विरोध है, पौलुस की शिक्षाओं का विरोध है आज तक, टिल now today. पौलुस की बातें नहीं ग्रहण योग्य हैं कलीसियाओं में। कारण क्योंकि वो हर उस चीज को जो फिजिकल एक्ट है उसके विरोध में बात करता था। ये कौन सा आत्मा था उसमें, किसका आत्मा था ये? नहीं, परमेश्वर का आत्मा नहीं था, ये मसीह का आत्मा था। यानी स्पिरिचुअली यीशु मसीह उसमें होकर काम कर रहा था। इसीलिए उसने पतरस को कहा, जब पतरस कहने लगा मैं तो साढ़े तीन साल तक उसके साथ रहा हूं, उसने कहा वो मुझ में जीवित है, he is present here, he is living here. तो कौन बड़ा हुआ? वो साढ़े तीन साल तक था उसके साथ और इसमें वो है। तो पौलुस में कौन था?
यीशु मसीह साक्षात उसके अंदर था। कौन विरोध कर रहा था इन चीजों का? यीशु मसीह खुद विरोध कर रहा था। आज कलीसियाएँ क्या कर रही हैं? जिस चीज का यीशु मसीह विरोध करता है, जिस चीज को यीशु मसीह गलत कहता है, कलीसियाएँ उस चीज को जायज ठहराती हैं। यह है खास बात, और पौलुस इसी पर ले जाकर फोकस करा रहा है। Ultimately circumcision can not make a person right with God, the law is not enough. यानी, अ, अ, अंततः ये जो, अ, खतना है, ये मनुष्य को परमेश्वर के साथ सही संबंध में नहीं ला सकता। लॉ is not enough, और का-, केवल व्यवस्था काफी नहीं है। A person's heart must change, एक मनुष्य का हृदय अवश्य बदला, बदलना चाहिए। Paul call this change circumcision of the heart. पौलुस इस, अ, परिवर्तन को हृदय का खतना कहता है। गलातियों की पत्री 6 अध्याय 14 और 15 पद।
पर ऐसा ना हो कि
पर ऐसा ना हो कि
मैं अन्य किसी बात का घमंड करूँ,
मैं अन्य किसी बात पर घमंड करूँ,
केवल हमारे प्रभु
केवल हमारे प्रभु
यीशु मसीह के क्रूस का,
यीशु मसीह के क्रूस का, जिसके द्वारा संसार मेरी दृष्टि में और मैं संसार की दृष्टि में
जिसके द्वारा संसार मेरी दृष्टि में और मैं संसार की दृष्टि में क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ,
क्रूस पर चढ़ाया गया हूँ, क्योंकि न खतना और ना खतना रहित कुछ है, परंतु नई सृष्टि, सब कुछ नई सृष्टि है नए नियम के अनुसार।
क्योंकि ना खतना और ना खतना रहित कुछ, परंतु नई सृष्टि। जितने इस नियम पर
अब ना खतने की कोई वैल्यू है और ना खतना रहित की कोई वैल्यू है। हो सकता है कि आप खतने वाले हो, हो सकता है आप खतना रहित हो, आप दोनों के लिए ये खतने का कोई महत्व नहीं रह गया, परमेश्वर के सामने कोई महत्व नहीं। इसलिए अपने खतने को या खतना रहित दशा को लेकर ना खड़े हो। स-, सबसे इंपॉर्टेंट चीज परमेश्वर के क्या है? नई सृष्टि। जितने इस, जितने
इस नियम पर चलेंगे
इस नियम पर चलेंगे उन पर
उन पर और परमेश्वर के इज़राइल पर
और परमेश्वर के इज़राइल पर
शांति और दया होती रहे।
शांति और दया होती रहे। यह आशीर्वाद दिया गया है उन लोगों को जो इस नियम को फॉलो करेंगे। क्या आप इस नियम को फॉलो करने को तैयार हैं? हमको अपने जीवन में उन चीजों को तोड़ना है जिससे परमेश्वर की आशीषें हमारे जीवन में रुक ना जाएँ। This concept was not original with the apostle Paul. ये जो, अ, खतने वाला कॉन्सेप्ट है, ये पौलुस की ओर से, ये वो अपनी ओर से ये बातें नहीं बोल रहा है। एज अ ज्यू, एक यहूदी होने के कारण, trained in the law of Moses, और मूसा की व्यवस्था में इसको शिक्षित किया गया और ट्रेंड किया गया है, इसलिए he was certainly aware of, uh, this, uh, Aware of this concept was not, uh, नहीं, this, uh, discussion from Deuteronomy 30 verse 6। इसलिए एक यहूदी होने के कारण उसके पास इस बात की जागरूकता है कि वो इस विषय पर विवाद करे या बातचीत करे। कहां से? व्यवस्था विवरण 30 अध्याय उसका 6 पद।
और तेरा परमेश्वर
और तेरा परमेश्वर यहोवा
यहोवा तेरे और तेरे वंश के मन का खतना करेगा
तेरे और तेरे वंश के मन का खतना करेगा कि तू
कि तू अपने परमेश्वर यहोवा से
अपने परमेश्वर यहोवा से अपने सारे मन और सारे प्राण के साथ प्रेम करे, जिससे तू जीवित रहे।
अपने सारे मन और सारे प्राण के साथ प्रेम करे, जिससे तू जीवित रहे।
इस, ये परमेश्वर से आप सारे मन और सारे प्राण के साथ प्रेम करें, इसके लिए हृदय का खतना बहुत जरूरी है। अब आप नए नियम में आइए। यीशु मसीह से उस समय में य-, जो यहूदी लोग थे, शास्त्री फरीसी थे, शास्त्रों के जानकार थे, उन्होंने पूछा कि सबसे महत्वपूर्ण और सबसे बड़ी आज्ञा, ग्रेट कमांडमेंट व्यवस्था में क्या है? तो यीशु मसीह ने यही बात बोली थी, तू अपने सारे मन, अपने सारे प्राण, अपने सारे जीव से अपने परमेश्वर से प्रेम रखना, और इसी के समान दूसरी कि तू अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम रखना। यह आपस में जुड़ी हुई है। पड़ोसी से प्रेम रखना ये दिखाई देगा और परमेश्वर से प्रेम रखना ये दिखाई नहीं देगा। एक चीज जो दिखाई नहीं दे रही है वो उससे जो दिखाई देती है उससे आपको समझ में आती है। लॉजिक की परिभाषा क्या है? मैंने बीच में एक कट मारा। लॉजिक की परिभाषा क्या? What is the definition of logic? हर उस चीज को जो दिखाई नहीं देती है, उस चीज से जो दिखाई देती है उसमें से उसको देख लेना जो दिखाई नहीं देता है, इसी को लॉजिक बोलते हैं। This is the definition of logic. और इसी से लोगोस वर्ड बना है। लॉजिक और लोगोस। लोगोस का मतलब होता है परमेश्वर का वचन, ठीक, और लॉजिक, उसी को लॉजिक बोलते हैं। और लॉजिक क्या कहती है? ये साइंस का भी आधार है लॉजिक। लॉजिकल सब्जेक्ट्स जो होते हैं वो मैथ्स एंड साइंस कहलाते हैं, जहां पर आपको ये बताया जाता है, इक्वेशन प्रिंसिपल्स दिए जाते हैं कि अगर आप ये करेंगे और ये करेंगे तो इसका रिजल्ट ये आएगा। तो रिजल्ट अगर आ गया तो इसका मतलब आपने इक्वेशन सही लगाया, लेकिन अगर आपने दो चीजों को मिलाया और इक्वेशन सही नहीं आया, रिजल्ट सही नहीं आया, इसका मतलब आपके मिलाने में कुछ गड़बड़ी हुई। जैसे एच टू ओ, केमिस्ट्री में जाते हैं, दो भाग हाइड्रोजन और एक भाग oxygen is equal to water. और अगर आप इसमें एच फोर ओ कर दीजिए तो वाटर नहीं आएगा। इसका मतलब कि दो चीजें जो दिखाई नहीं दे रही, दो गैसेस हैं, वो दो गैसेस के मिश्रण से पानी दिखाई देने लगता है, है ना। ऐसे ही ये लोगोस है। तो यहां पे लॉजिक की बात है, जो शरीर में खतना होता था वो दिखाई नहीं देता था, लेकिन व्यक्तित्व से पता चलता था, व्यवहार से पता चलता था कि ये खतने वाला है कि नहीं। हाँ, तो ट्रू सर्कमसीजन अफेक्ट्स Our behaviour, our nature and our attitudes, ये चीजों को प्रकट करने वाला होता है। इसलिए पड़ोसी का वो रखा है। पड़ोसी आपके घर के बगल में रहने वाला भी पड़ोसी है, सड़क पे चलने में जो आपके बगल में चल रहा है वो भी पड़ोसी है, और आपके साथ यात्रा में जो आपके बगल में बैठा वो भी आपका पड़ोसी है, और आपके देश के बगल में जो देश में लोग रह रहे हैं वो भी पड़ोसी है। तो आपके पड़ोसी की परिभाषा बहुत दूर तक जाती है। तो हमको इस दुनिया में अपने पड़ोसियों से प्रेम रखना है ताकि हमारे जीवन से ये साबित हो कि हम परमेश्वर से प्रेम रखते हैं। अब आप बताइए कितना कठिन होगा ये, परमेश्वर से प्रेम करना कितना कठिन है। क्यों कठिन है? परमेश्वर कहता है मुझसे तुम प्यार तब करते हो, मैं साबित तब मानूँगा जब तुम अपने पड़ोस में उन लोगों से प्यार करोगे जिन्हें, जिनसे तुम्हारी पटरी नहीं खाती। इसलिए यीशु मसीह ने नए नियम में पहले ही बोल दिया था अपने शत्रुओं से प्रेम करो। तो एक मसीही को अपने सब शत्रुओं को से प्रेम रखना है, आपको उनको क्रिटिसाइज नहीं करना है, आप उनकी बुराई नहीं कर सकते, निंदा नहीं कर सकते। जितना आप उसकी निंदा करेंगे परमेश्वर आपसे उतना नाराज होगा। लर्न the lesson. कलीसिया के लोग क्या कर रहे हैं? बैक बाइटिंग करते हैं कि नहीं करते हैं? ये नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब हृदय का खतना नहीं हुआ है। आप किसी की निंदा कर रहे हैं, आप पुराने नियम में जाके इस बात को सीख सकते हैं कि मूसा की बहन और उसका भाई हारून और उसकी बहन मरियम मूसा को गलत कह रहे थे, बुरा कर रहे थे। मालूम क्या कह रहे थे? कह रहे थे क्या परमेश्वर मूसा ही से बातें करता, हमसे बातें नहीं करता? परमेश्वर ने ये बात सुन ली। मूसा को किसने बताया? परमेश्वर ने। परमेश्वर ने कहा तेरे भाई बहन तेरे बारे में ऐसा बोल रहे हैं, उनको बुला के लाओ मिलाप वाले तंबू पे। तो प-, मूसा जो था हम्बल पर्सन था, उसने कहा माफ कर दो मेरे भाई बहन, माफ कर दो। उसने ना, परमेश्वर बहुत जस्ट है ना, उनको बुला के लाओ। और उन्हें बुलाया और परमेश्वर ने उन पर गुस्सा किया कि तुम लोगों से मैं बातें करता हूं अप्रत्यक्ष रूप से, मैं उसके साथ बातें करता हूं प्रत्यक्ष रूप से, मैं तुमसे इनडायरेक्टली बात करता हूं, उससे डायरेक्टली बात करता हूं, तुमसे बिना फेस टू फेस, उससे फेस टू फेस बातें करता हूं। डिफरेंस था बातचीत करने का। परमेश्वर बात सबसे करता है, लेकिन किससे किस लेवल पे बात करता है, किससे किसकी नजदीकी परमेश्वर की, कभी किसी को गलत मत बोलना। और परमेश्वर ने कहा कि एक बाप भी अपनी बेटी को डांटता है तो उसकी डांट का थोड़ा असर रहना चाहिए। मरियम के माथे पे कोढ़ फूट गया था। मूसा ने बहुत विनती की, कहने लगा ना मैं बाप हूँ और मेरा क्रोध ये, ये शाम तक ऐसे ही रहेगी, उसके बाद ठीक होगी, ताकि इसको ये याद रहे कि ये आइंदा कभी ये ना करे। परमेश्वर जस्ट गॉड है, God is a just God. वो कभी किसी का एकदम एक रखेगा नहीं, वो उसने पहले भी किसी का नहीं, इतिहास इसीलिए दिया गया कि उसे समझ लो। इसीलिए नए नियम में लिखा हुआ है कि जीवित परमेश्वर के हाथों में पड़ना भयानक बात है, उर्दू में लिखा हौलनाक बात है।
भयंकर चीज है। उसके हाथ आप पड़ गए तो या तो आप सुधर जाओगे या आप निपट जाओगे। तो सुधरने में मन लगा लो, निपटने से अच्छा है अनंत जीवन मिलेगा जी। इसीलिए हम जी आगे पढ़िए, चौदह पंद्रह था ना,
हो गया हो गया।
हो गया। दिस कॉन्सेप्ट वाज नॉट, अच्छा हाँ हम लोग आगे बढ़ गए थे, सॉरी सॉरी। इसके बाद Deuteronomy three six, physical circumcision was a sign of Israel's covenant with God. Circumcision of the heart therefore would indicate Israel's being set apart to love God fully inside and out. लेकिन जो हृदय का, देखिए शरीर में जो खतना था वो व्यवस्था का चिन्ह था, वाचा का चिन्ह था। जो अब्राहम ने परमेश्वर पर विश्वास किया था उस बात का चिन्ह था फिजिकल सर्कमसीजन। लेकिन सर्कमसीजन ऑफ हार्ट इस बात का चिन्ह है कि ये जो यहूदी लोग थे ये परमेश्वर से अपने सारे दिल और अपने सारे मन से प्रेम रखेंगे, लेकिन किसी ने नहीं रखा। हृदय का खतना पुराने नियम में किसी का हुआ ही नहीं, गिनती के लोगों का हुआ। और नए नियम में इसको कंपलसरी कर दिया गया, रेगुलर कर दिया गया, मैंडेटरी कर दिया गया। और इसीलिए नए नियम में खतने का, फिजिकल खतने का कोई वैल्यू नहीं रह गई है। Therefore would indicate Israel's being apart from, uh, to love God fully inside and out. फिलिपियों की पत्री तीन अध्याय का आठ और नौ पद पढ़ दीजिए, अब आपको ज्यादा क्लियर हो जाएगा।
वरन मैं अपने प्रभु मसीह यीशु की
वरन मैं अपने प्रभु मसीह यीशु की पहचान की उत्तमता के कारण सब बातों को हानि समझता हूँ, जिसके कारण
पहचान की उत्तमता के कारण सब बातों को हानि समझता हूँ, जिसके कारण मैंने सब वस्तुओं की हानि उठाई
सब वस्तुओं की हानि उठाई है और उन्हें कूड़ा समझता हूँ, जिससे मैं मसीह को प्राप्त करूँ।
और उन्हें कूड़ा समझता हूँ, जिससे मैं मसीह को प्राप्त करूँ
जी, और उसमें पाया जाऊँ, किसमें?
और उसमें पाया जाऊँ,
मसीह में पाया जाऊँ, ना कि,
ना कि अपनी उस धार्मिकता के साथ
ना कि अपनी उस धार्मिकता के साथ जो व्यवस्था से है,
जो व्यवस्था से है, वरन उस धार्मिकता के साथ
वरन उस धार्मिकता के साथ जो मसीह पर
जो मसीह पर विश्वास करने के कारण
विश्वास करने के कारण है
है और परमेश्वर की ओर से
और परमेश्वर की ओर से
विश्वास करने पर मिलती है।
विश्वास करने पर मिलती है। परमेश्वर की धार्मिकता क्या है? परमेश्वर से मिलती है। कल हमने सीखा था ना, it is given, it is not earned. हम इसको खुद कुछ करके प्राप्त नहीं कर सकते, ये दी जाती है और ये उन्हीं को दी जाती है जिनके हृदय का खतना परमेश्वर करता है, उन्हीं को देता है। इंग्लिश में इसको पढ़ दीजिए, ये दो वर्सेस को, three Philippians three eight and nine, ये बहुत क्लैरिटी चाहिए इसमें।
Yes, furthermore,
Yes. Furthermore, I count
I count everything as loss
everything as loss compared to the
compared to the possession of the priceless privilege,
possession of the priceless privilege,
the overwhelming preciousness,
the overwhelming preciousness,
the surpassing worth,
the surpassing worth and supreme advantage
worth and supreme advantage of knowing Christ Jesus,
of knowing Christ Jesus, my Lord,
my Lord, and of progressively
and of progressively
becoming more deeply
becoming more deeply
and intimately
and intimately
acquainted with Him,
acquainted with Him, of perceiving and recognizing and understanding Him more fully and clearly.
of perceiving and recognizing and understanding Him more fully and clearly.
English में ज्यादा क्लियर है जी।
For His sake,
For his sake
I have lost everything
I have lost everything
and consider it all
and consider it all
to be more rubbish,
to be more rubbish, refuse,
refuse, dregs, dregs,
refuse, dregs, in order
in order that I may win,
that I may win, gain Christ, the anointed one,
gain Christ the Anointed One, and that I may
the, and that I may
actually be found
actually be found
and known as in Him,
and known as in him, not having
not having any self-achieved
any self-achieved righteousness that can be called my own, based
righteousness that can be called my own, based on my obedience
on my obedience
to the law's demands,
to the law's demands, ritualistic uprightness, and supposed r-, right standing with God, thus acquired, but possessing that genuine righteousness which comes through faith in Christ, the Anointed One,
ritualistic uprightness, and supposed right standing with God, thus acquired, but possessing that genuine righteousness which comes through faith in Christ, the Anointed One, the truly right standing
the truly right standing with God, which comes from
with God, which comes from God by Saving faith.
God by saving faith. परमेश्वर का धन्यवाद हो लिखित वचन के लिए। ये वचन इस बात का प्रमाण है कि लोग गलत कर रहे हैं और परमेश्वर के वचन के अनुसार कोई नहीं कर रहा है। God is not concerned with the circumcision of the flesh. परमेश्वर शारीरिक खतने से संबंध नहीं रखता है। Even in the Old Testament, यहां तक कि पुराने नियम में भी परमेश्वर शारीरिक खतने से कोई संबंध नहीं रखता था। God's priority was a spiritual circumcision of the heart. परमेश्वर का, का जो संबंध है और जो प्राथमिकता परमेश्वर देता है वो आत्मिक खतने को, जो हृदय का खतना है उसको देता है। यिर्मयाह नबी की पुस्तक चार अध्याय का चार पद।
हे यहूदा के लोगों
हे यहूदा के लोगों, देखिए पुराने नियम के लोगों को प्रॉफिट के द्वारा परमेश्वर क्या कह रहा है, हे यहूदा के लोगों
और यरूशलेम के निवासियों,
और यरूशलेम के निवासियों, यहोवा के लिए अपना खतना करो।
यहोवा के लिए अपना खतना करो। हाँ, अपने मन का खतना करो,
हां, अपने मन का खतना करो, नहीं तो
नहीं तो तुम्हारे बुरे कामों के कारण
तुम्हारे बुरे कामों के कारण मेरा क्रोध
मेरा क्रोध आग के समान भड़केगा
आग के समान भड़केगा। इसी को परमेश्वर के क्रोध को जो आग के समान भड़कता है, W R A T H, wrath बोलते हैं जी।
और ऐसा होगा कि
और ऐसा होगा कि कोई उसे बुझा नहीं सकता।
कोई उसे बुझा न सके।
हम यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर के उस क्रोध से बचते हैं इन दिनों में। इस समय परमेश्वर का क्रोध बहुत भयानक है, बहुत भयानक है। पूरी दुनिया के ऊपर परमेश्वर जलजलाहट के साथ प्रकट हो रहा है और ये जजमेंट ऑफ गॉड आ रहा है, जहां हर जगह मास डिस्ट्रक्शन हो रहा है। यानी मृत्यु एक दो नहीं, मृत्यु दर इस समय चरम सीमा पे जा रही है। क्या ये परमेश्वर का विनाशकारी कोप नहीं है, जलजलाहट नहीं है? और इससे बचने का केवल एक शरण स्थान है, मसीह में। आप उसके क्रोध से बचते हैं। परमपिता परमेश्वर, हम आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं आपके पवित्र वचनों के लिए जो पवित्र आत्मा के द्वारा हमारे जीवन को मिल रहे हैं, ताकि हमारा जीवन आपके इकलौते पुत्र प्रभु यीशु मसीह के द्वारा शरण पाए और विश्राम पाए और आपकी दया दृष्टि हम पर हो, उस अनुग्रह के हम भागी बने जिसके लिए इकलौते पुत्र प्रभु यीशु मसीह ने बलिदान दिया है। उस बलिदान के द्वारा हम जब उस बलिदान पर विश्वास करते हैं, ग्रहण करते हैं यीशु मसीह को अपना उद्धार करता, तो हम परमेश्वर के क्रोध से बच सकते हैं। हे परमपिता परमेश्वर, लोगों में ऐसी समझ पैदा हो, लोगों में ऐसी आत्मिक दृष्टि उनको मिले ताकि वो देख सके कि दुनिया में क्या हो रहा है और क्यों ऐसा हो रहा है, और परमेश्वर की जलजलाहट प्रकट हो रही है और उनके पास बचने के लिए केवल एकमात्र स्थान है और वो है मसीह की देह।
जहाँ पर वो आकर शरण ले सकते हैं। हे परमपिता परमेश्वर, जितने लोग कलीसिया में शरण लेते हैं उन पर आपका अनुग्रह बना रहता है। उन्हें आप नई सृष्टि बनाते हैं ताकि इस दुनिया में लोग देख सके कि मसीह में लोगों को कैसे उद्धार भी मिल रहा है और शरण भी मिल रही है और उनकी सब बातों की पूर्ति भी हो रही है। और संसार में लोग एक एक चीज के लिए तड़प रहे हैं। हम आपका बहुत धन्यवाद करते हैं आपकी योजनाओं के लिए, आपके वचन के लिए, पवित्र आत्मा के लिए और मसीह की देह के लिए। इन सब बातों के लिए आपका धन्यवाद करते हैं। यीशु मसीह के बलिदान के लिए कोटि कोटि धन्यवाद करते हैं। उस बलिदान के द्वारा आज हमारे पास अवसर है कि हम उसमें उसको उस बलिदान के द्वारा पापों से छुटकारा पाकर परमेश्वर की संतान बन सकते हैं। हम धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर, सारी महिमा आपको देते हैं। इस प्रार्थना को आपके इकलौते पुत्र प्रभु यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। प्रेज the Lord. परमेश्वर आप सबको आशीष दे।